Hello friends, W S cube tech के चैनल पे मैं सुरेंद्र आपका एक बार फिर से वेलकम करता हूं। फ्रेंड्स, आज 11th क्लास के Python की बुक में हम लोग जिस चैप्टर को डिस्कस कर रहे हैं फ्रेंड्स, वो चैप्टर है 6। ठीक है, चैप्टर 6 जिसका नाम है getting started with Python. Friends, आज हम लोग डिस्कस करेंगे Python क्या होता है, Python किसने डेवलप की है, Python के अंदर क्या-क्या फीचर्स हैं, यानी कि Python के बेनिफिट्स क्या हैं, Python में कुछ माइनसेस यानी कि उसके डिसएडवांटेज क्या है, और ऐसी बहुत सारी बातें, यानी कि Python हम कौन से एडिटर को यूज़ करते हुए बनाने वाले, कौन कौन से एडिटर होते हैं, उसमें किस किस टाइप से हम लोग अपने जो है वो कोड लिख सकते हैं, और उसके जो कुछ बेसिक कोड्स हम लोग आज डिस्कस करने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। हम लोग डिस्कस करते हैं सबसे पहले Python के बारे में। तो फ्रेंड्स, Python आके डेवलप किसने किया उसके बारे में बात कर लेंगे। फ्रेंड्स, Python का एक इंट्रोडक्शन अगर हम लोग देखें तो Python इंट्रोडक्शन, ठीक है, 6.1 हम लोग आज स्टार्ट करते हैं। Friends, Python programming language was developed by, किसने डेवलप किया है फ्रेंड्स, तो गुइडो वैन रॉसम ने, ठीक है, और इसको कब किया, 1991 में। इसी टाइप से फ्रेंड्स, Python जो है वो किस लैंग्वेज के ऊपर बेस्ड है, हम लोग ये बात करें तो फ्रेंड्स दो अलग अलग लैंग्वेजेस है जिसको यूज करते हुए Python जो है वो डेवलप की गई है। तो कह सकते हैं Python इज बेस्ड और, ठीक है, Python इज बेस्ड ऑन और इन्फ्लुएंस विद टू प्रोग्रामिंग। कौन कौन सी फ्रेंड्स, तो एक है एबीसी लैंग्वेज और दूसरा हमारे पास में मॉड्यूला 3, ठीक है। तो कुल मिलाकर के ये दो लैंग्वेजेस को यूज करके हम लोगों ने जो है वो देखा है Python को। फ्रेंड्स, इसके अलावा बात करें Python को लेकर के तो हम लोग कह सकते हैं कि ये बहुत पावरफुल लैंग्वेज है। सबसे बड़ी बात है कि ये ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड फीचर्स भी आपको प्रोवाइड करवाता है, ठीक है। इसी टाइप से हम लोग कह सकते हैं कि ये जो है यानी कि Python is an easy to learn, ठीक है। सबसे पहले बात तो इजी टू लर्न, ये बहुत बड़ी बात मैं आपसे कह रहा हूँ फ्रेंड्स। एक तो क्या है इजी टू लर्न, मतलब कोई भी लैंग्वेज लाइक आप सी सीखने वाले हैं, सी प्लस प्लस करने वाले हैं, जावा करने वाले हैं, दूसरी कोई भी टाइप की लैंग्वेज करें तो फ्रेंड्स मैं आपको गारंटी से कह सकता हूँ कि सबसे ईजी जो लैंग्वेज है वो हमारे पास कौन सी होती है, Python, ठीक है। इनफैक्ट मैंने भी बहुत सारी लैंग्वेजेस को यूज़ कर रखा है, लेकिन ये मैं आपसे श्योर कह सकता हूँ जब आप Python को स्टार्ट करेंगे तो, और उसके अलावा अगर आप कभी कंपेयर करेंगे इस लैंग्वेज को किसी और लैंग्वेज से, तो आपको लगेगा कि ये जो लैंग्वेज है वो सीरियसली बहुत ज़्यादा ईजी लैंग्वेज है, ठीक है। हम लोग देखने वाले भी हैं आगे की वीडियोस में, हमारे पास यही कुछ चलेगा। हम लोग जो है बहुत सारी कोडिंग करने वाले हैं और बहुत ईजी तरीके से हम लोग यहाँ पर कोड करने वाले हैं। इसी टाइप से फ्रेंड्स कह सकता हूँ Python is an easy to learn yet powerful object oriented programming language yet as powerful as many other middle level, ठीक है। यानी कि बहुत सारी लैंग्वेजेस जो है मिडल लेवल लैंग्वेजेस हैं, उतनी उससे भी जो है हम लोग कह सकते हैं कि ये पावरफुल लैंग्वेज है। लेकिन कुछ languages like C, C plus plus और जावा जितनी तो नहीं है, लेकिन फिर भी हम लोग कह सकते हैं कि ये बहुत ज़्यादा पावरफुल लैंग्वेज है, ठीक है। इसी टाइप से फ्रेंड्स बात करते हैं Python जो है, ठीक है, ये इसके बारे में अगर हम लोग बात करें तो कई बार हमारे माइंड में आता है कि यार ये क्या नाम है Python, ठीक है। अगर आप लोगों ने शायद कभी सुन रखा होगा तो हम लोग Python को यूज करने के लिए यूज करते हैं कई बार एनाकोंडा, अगर आपने कभी नाम सुन रखा है ना, तो एनाकोंडा क्या है, हमारे पास एक एडिटर होता है। इसी टाइप से हमारे पास में SPYDER है या और भी ऐसे कहीं कुछ एक नाम होते हैं, तो हम लोगों को लगता है यार ये क्या है, ये ऐसे कुछ नाम आ रहे हैं जिसमें सारे के सारे ऐसे कुछ जानवर समथिंग से रिलेटेड कुछ नाम आ रहे हैं, तो एनाकोंडा हो गया, Python हो गया, SPYDER हो गया, तो ऐसे सिर्फ एक नाम है, ठीक है।
बेसिकली Python जो है हम लोग जो सोच रहे हैं वो Python नहीं है। Python यहाँ पर क्या है फ्रेंड्स, तो हम लोग कह सकते हैं कि यहाँ पर एक मॉन्टी पाइथन्स जो है, ठीक है, मॉन्टी Python किसी का नाम है और उनका जो है एक फ्लाइंग सर्कस हुआ करता था। अब फ्रेंड्स अगर हम लोग बात कर सकते हैं तो ये जो है वो कॉमेडी सीरीज बनती थी। आप देख सकते हैं साइड में मैंने उसका एक पोस्टर लगा रखा है, the complete Monty Python's flying circus. तो ये कि पोस्टर लगाया ताकि आपके माइंड में ये इंपैक्ट डाल रखेगा, डाल के रखेगा कि ये जो है मॉन्टी, ये मॉन्टी पाइथन्स फ्लाइंग सर्कस के थ्रू जो है इसका नाम दिया गया, जो बीबीसी की जो हम लोग कह सकते हैं कि ये एक कॉमेडी सर्कस था जो नाइनटीन सेवेंटीज में आता था, ठीक है, हम लोग कह सकते हैं। तो वो जो वैन रॉसम है हमारे पास में, ठीक है, वैन रॉसम जो है वो इस बुक को, यानी कि इनकी जो स्क्रिप्ट थी उसको उन दिनों में पढ़ा करते थे। तो इस टाइम पर वो डेवलपमेंट भी कर रहे थे और साथ में वो बुक को भी रीड करते थे। तो बुक को रीड करते करते उनके दिमाग में एक बात आने लग गई कि यार मैं चाहता हूँ कि जो मेरी बुक है, ठीक है, वो एक यूनिक नाम होना चाहिए और साथ में बड़ा ईजी नाम होना चाहिए, ये नाम हर एक के बीच में पॉपुलर हो सके, ऐसा कुछ नाम चाहिए। तो उन्होंने क्या किया फ्रेंड्स, यहाँ से Python उठा लिया, ठीक है। तो वैन रॉसम जो है अपने पास यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं, यही कुछ लिख रखा है कि वो चाहते थे एक तो शॉर्ट नेम हो, साथ में यूनिक नेम हो, ठीक है, और साथ में जो मिस्टीरियस नाम यहाँ हम लोगों को चाहिए था। तो इसलिए उन्होंने डिसाइड करा कि यार मैं अपनी जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज बनाऊंगा उसका नाम क्या रखूंगा, Python, ठीक है। तो इस तरीके से एक बेसिक कॉन्सेप्ट था हमारे पास में। जब हम लोग डिस्कस करते हैं कई बार Python बोलते हैं तो हमारे माइंड में क्लियर होना चाहिए कि Python जो है एक्चुअल में है क्या। तो Python सिर्फ यहाँ से नाम उठाया गया। इस टाइप से फ्रेंड्स और अगर हम लोग कुछ बात करें तो मोस्टली जो है हम लोग बात करते हैं एडवांटेज को लेकर के, हम यहाँ पर भी डिस्कस करने वाले हैं Python के क्या क्या एडवांटेज है, साथ में इसके डिसएडवांटेज क्या है वो भी हम लोग थोड़ी सी बात करेंगे क्योंकि हमारे सिलेबस के अंदर भी है, ठीक है। तो Python के एडवांटेज और डिसएडवांटेज क्या है, यानी कि Python के प्लसेस और माइनसेस क्या है, वो सारी बातें हम लोग अब डिस्कस करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट टॉपिक है अपने पास 6.2 Python प्लसेस। तो फ्रेंड बात करते हैं हम लोग सबसे पहले इसके एडवांटेज के बारे में या इसके प्लस के बारे में। तो फ्रेंड सबसे पहले तो ये है कि हमारे पास इजी टू यूज है, ठीक है, हम लोग कह सकते हैं इजी टू यूज है। इसका मतलब क्या हो गया कि हम लोग ये कह सकते हैं फ्रेंड्स कि एक तो ये कॉम्पैक्ट है, ठीक है, एक तो क्या हमारे पास कॉम्पैक्ट है, Python is a compact and very easy to use, ठीक है। जैसे कि मैं आपसे कह सकता हूँ कि कुछ लैंग्वेजेस जैसे सी में, सी प्लस प्लस में, जावा में, अगर आप लोगों ने कभी ये प्रोग्रामिंग देखी है तो हम लोगों को सबसे पहले तो वहाँ पर अपनी हेडर फाइल्स को इंक्लूड करना होता है, फिर वहाँ पर मेन फंक्शन बनाना पड़ता है, फिर उसके अंदर जाकर के वेरिएबल्स डिक्लेयर करनी पड़ती है, फिर उसकी वैल्यूज हम लोग असाइन करते हैं, देन उसके बाद हम उसको प्रिंट करते हैं। अगर इसके बीच में आपका ज़्यादा कुछ काम नहीं है, सिंपल सा अगर आपको हेलो वर्ल्ड भी प्रिंट करना है तो एटलीस्ट आठ से दस लाइन का कोड आप वहाँ पर लिखते हैं। तो यहाँ पर आप एक लाइन में सिंपल सा प्रिंट लिखा, काम खत्म हो गया। वहाँ पर आप क्या करते थे, लाइक अगर आपने को आइडिया है सी का या दूसरी लैंग्वेज का, तो वहाँ हम लोग जो है percentage D, percentage S, percentage C, ऐसी बहुत सारी चीज़ों को वहाँ डिस्कस करते हैं, तब जाकर के हमारा प्रिंट एफ जो है वो फंक्शन काम कर सकता है, या कह सकते हैं हम लोग हेलो वर्ल्ड को प्रिंट कराते हैं तो उसके लिए हमारे पास बहुत बड़ा कोड होता है। यहाँ पर आप जो है एक सिंगल लाइन के थ्रू हम लोग यहाँ पर उस कोड को डिस्प्ले कर सकते हैं। तो हम लोग यही कह रहे हैं friends, Python is compact and very easy to use. उसके बाद है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेज, ठीक है। तो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेज है ये, तो हम लोग कह सकते हैं कि यहाँ पर Python में ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड को यूज करना भी हमारे लिए बहुत ईजी है। साथ में with very simple syntax rule, इसके जो रूल्स हैं, ठीक है, यानी कि कह सकते हैं जो सिंटैक्स है हमारे पास वो बहुत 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 ज़्यादा जो है वो सिंपल है। इसके साथ में फ्रेंड्स ये जो है it is a very high level language and thus very very programmer friendly. तो कह सकते हैं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ईजी लैंग्वेज है, बहुत ज़्यादा कॉम्पैक्ट लैंग्वेज है हमारे पास में, तो हम लोग कह सकते हैं कि ये लैंग्वेज जो है वो प्रोग्रामर के लिए, डेवलपर के लिए बहुत ज़्यादा फ्रेंडली है। इसको यूज़ करना हमारे लिए जो है वो बहुत ज़्यादा ईजी है। तो फ्रेंड्स हम लोग कह सकते हैं फर्स्ट इसका प्लस क्या है, ईजी टू यूज़, ठीक है। इसी टाइप से हम लोग नेक्स्ट एग्जाम्पल इसका देख सकते हैं। इसी टाइप से नेक्स्ट हम लोग इसका एडवांटेज देखते हैं। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट है हमारे पास वो है एक्सप्रेसिव लैंग्वेज। एक्सप्रेसिव लैंग्वेज का मतलब यहाँ पर क्या हो गया, तो फ्रेंड्स देखते हैं Python is an expressive language, fewer line of code and simpler syntax. बहुत छोटा सा कोड आप यहाँ लिख सकते हैं और उसके बाद में आप उसको यूज कर सकते हैं। फ्रेंड्स एक छोटा सा कोड मैंने लिखा है, यहाँ पर स्वैपिंग को लेकर के लिख रहा हूँ। अगर हम दूसरी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में देखें लाइक सी में, सी प्लस प्लस में, तो फ्रेंड्स इतने से काम को, यानी कि दो लाइन के कोड में मैंने स्वैप कर दिया है। वहाँ अगर सी में, सी प्लस प्लस में, जावा में अगर फ्रेंड्स आपको ये कोड लिखना होगा तो एटलीस्ट 10 से 12 लाइन के बीच में आपका कोड जाने वाला है, ठीक है। तो हमने क्या करा है, ए इक्वल्स टू बी, आप जानते हैं सिंपल है, अगर आपने आज तक कोई प्रोग्राम नहीं बनाया तो भी आपको समझ में आ जाएगा। फ्रेंड्स मैंने क्या लिखा है, ए और बी दो वेरिएबल बनाई है, ए में स्टोर कर दिया फ्रेंड्स 5 और इसमें स्टोर कर दिया 9, a comma b equals to five और 9, तो ये इसमें आ गया, ये इसमें आ गया। अब मैंने क्या कर दिया, ए कॉमा बी, ठीक है, तो a comma b equals to b comma a, इसका मतलब है बी किसमें स्टोर हो जाएगा, ए में, और ए किसमें स्टोर हो जाएगा, बी में ही हो गया स्वैपिंग। स्वैपिंग का मतलब होता है इंटरचेंज, इसकी वैल्यू दूसरे वाली वेरिएबल्स में और इस वाली वेरिएबल्स की वैल्यू दूसरे अलग वेरिएबल्स में आपस में इंटरचेंज कर दिया है, ठीक है। तो दो लाइन के कोड में हमारा यहाँ पर ये काम हो चुका है। इसी टाइप से फ्रेंड्स नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करते हैं वो है हमारे पास इंटरप्रेटेड लैंग्वेज, यानी कि कुछ प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होती है जो कंपाइलर को यूज करती है, कुछ प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जो है इंटरप्रेटर को यूज करती है। लाइक हम लोग बात करें सी है, सी प्लस प्लस है, जावा है, इन सब में हम लोग कंपाइलर को देखते हैं। ऐसी फ्रेंड्स बेसिक है, बी है, विजुअल फॉक्स प्रो है, या फिर हमारे पास में कह सकते हैं Python है, ये सारी friends interpreted based programming language होती है। इंटरप्रेट, इंटरप्रेटर बेस्ड जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होती है फ्रेंड्स, उसको यूज करना हमारे लिए यानी कि डेवलपर के लिए या उसका जो प्रोग्रामर है उसके लिए बहुत ईजी होता है। ईजी क्यों है उसको हम लोग लेकर के एक बार बात करते हैं। तो friends Python is an interpreted language. देखिए कंपाइलर में क्या होता है, अब यानी कि कंपाइलर बेस्ड प्रोग्रामिंग में क्या होता है, आपको पहले अपना पूरा कोड कंप्लीट करना होता है, देन उसके बाद आप उसको कंपाइल करते हैं। अगर उसमें एरर है तो आपको क्या करना पड़ता है, सारी एरर्स उस कोड में जितनी भी एरर्स है सारी एरर्स को आपको पहले रिमूव करना होगा, देन उसके बाद में आपका कोड एग्जीक्यूट होगा। जबकि इंटरप्रेटर बेस्ड में ऐसा नहीं होता है, जहां एरर आएगी वो आपको वहां एनकाउंटर कर देगा, मींस आपको वहां पे डिस्प्ले कर देगा, यहाँ एनकाउंटर हुआ है हमारा एरर, ठीक है, तो एरर वहां आपको शो कर देगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर यही है, Python is an interpreted language not a compiled language, ठीक है। It makes Python and easy to debug language and thus suitable for beginners to advanced user, ठीक है। तो हम लोग कह सकते हैं कि क्योंकि ये हमारे पास इंटरप्रेटर बेस्ड है तो हमारे लिए उसमें कोड करना बहुत ईजी है, जहां हमारा एरर आएगा वो हमें वहां पर डिस्प्ले कर देगा, ठीक है। इसी टाइप से फ्रेंड्स नेक्स्ट हमारे पास जो है वो है फोर्थ पॉइंट है हमारे पास इट्स कंप्लीटनेस। तो फ्रेंड्स इसमें क्या है कि हम लोग कह सकते हैं कि ये जो Python प्रोग्रामिंग है वो हमारे पास कंप्लीटनेस हमें देता है। इसका मतलब क्या हो गया कि फ्रेंड्स कई बार जो है हमें कुछ काम करने होते हैं, जैसे कुछ एग्जांपल्स मैंने यहाँ पे लिख रखे हैं। जैसे अगर हम लोग चाहते हैं अपने प्रोजेक्ट्स को बनाना तो friends such as email, web pages, database, GUI development, network connections या ऐसे खूब सारे अलग अलग टाइप के अगर आप प्रोजेक्ट्स बना रहे हैं तो फ्रेंड्स उसके लिए आप जानते होंगे कि हमें अलग अलग टाइप के फंक्शंस की रिक्वायरमेंट होती है। मीन्स अगर मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि मुझे अगर डेटाबेस पे काम करना है, वेबसाइट्स बनानी है, ठीक है, तो उसके लिए क्या करूँगा मैं एसक्यूएल के कमांड्स को इंपोर्ट करने के लिए मुझे कुछ फंक्शंस चाहिए होंगे। ऐसे ही अगर मैं यहाँ पर नेटवर्क कनेक्शंस बनाने की बात कर रहा हूँ, मैं यहाँ पर डेटाबेस की, जीयूआई की, ईमेल की, वेब पेज की, जो भी मैं जिस टाइप का भी मैं प्रोजेक्ट बनाना चाहता हूँ तो उसके जो फंक्शंस है वो सारे के सारे हमें Python अवेलेबल कराता है, हम उसको ईजी तरीके से जो है वो ईजिली इंपोर्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट यही है हमारे पास इट्स कंप्लीटनेस और most type of required functionalities is available through various models of, ठीक है, Python स्टैंडर्ड लाइब्रेरी। इसी टाइप से फ्रेंड्स जो अलग अलग टाइप के मॉड्यूल्स हैं या कह सकते हैं अलग अलग टाइप के जो फंक्शंस हैं वो Python में अवेलेबल है, बस आपको उसको क्या करना होता है, इंपोर्ट करना होता है। फॉर एग्जाम्पल फॉर यहाँ पर हम लोग कह सकते हैं कि बहुत सारे फंक्शंस हो सकते हैं जो अभी अभी हम लोगों ने डिस्कस किए, ठीक है। तो हम लोग यही कह सकते हैं कि Python जो है ये आपको बहुत सारे फंक्शंस कह सकते हैं, ऑलमोस्ट सभी टाइप के, जिस जिस टाइप के आप प्रोजेक्ट्स बनाना चाहते हो उन सभी टाइप के फंक्शंस आपको प्रोवाइड करवाता है, ठीक है। तो ये हम लोग देख रहे हैं इसका नेक्स्ट पॉइंट था। इसी टाइप से फ्रेंड्स नेक्स्ट है अब हमारे पास वो है क्रॉस प्लेटफॉर्म लैंग्वेज। हम लोग कह सकते हैं कि फ्रेंड्स Python जो है, Python can run equally well on variety of platform, यानी कि हम लोग कह सकते हैं कि जब Python में आप प्रोग्राम बनाते हो तो आप उसको किसी भी टाइप के, ठीक है, किसी भी टाइप के ऑपरेटिंग सिस्टम पर आप चला सकते हो या कह सकते हैं अलग अलग टाइप के प्लेटफॉर्म पर आप उसको रन कर सकते हैं, चाहे वो आपका विंडोज हो, चाहे लाइनक्स हो, चाहे यूनिक्स हो, चाहे मैकिंटोश हो, चाहे सुपर कंप्यूटर हो, चाहे स्मार्टफोन हो, किसी पर भी आप चलाना चाहते हैं आपका Python का कोड आप वहां उसको एग्जीक्यूट करवा सकते हैं, ठीक है। इसी टाइप से फ्रेंड्स नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है फ्रेंड्स वो है मेरे पास free and open source. Free and open source का मतलब क्या हो गया कि कई बार फ्रेंड्स हम लोग किसी लैंग्वेज को डाउनलोड करते हैं तो उसके लिए हमें पे करना होता है, ठीक है। Python जो है वो आपको कहता है कि भाई एक तो हमारा फ्री कोड है, आप फ्री में हमसे ये सॉफ्टवेयर ले सकते हैं, Python लैंग्वेज को आप फ्री में डाउनलोड करें, यूज करें, और साथ में फ्रेंड्स ये ओपन सोर्स है। मतलब ओपन सोर्स का मतलब होता है कि उसकी जो कोडिंग होती है, लाइक मैं एक प्रोग्राम बनाता हूँ, एक टाइप का कैलकुलेटर बनाता हूँ Python को या किसी भी लैंग्वेज को यूज करते हुए, तो फ्रेंड्स आप क्या करेंगे, केवल उसका कोड, मतलब मैं आपको जो क्या दूंगा केवल उसका आउटपुट, यानी कि आप वहां पर कैलकुलेट कर सकते हैं, लेकिन उसके बैकग्राउंड में क्या कोडिंग की गई होगी वो मैं आपको नहीं बता रहा हूँ, ठीक है। तो Python आपको वो भी बताता है, मतलब किसी भी टाइप के सॉफ्टवेयर्स के लिए उसकी जो बैकग्राउंड में उसकी कोडिंग की गई है वो सारी कोडिंग तक ये आपको देता है, ओपन सोर्स है, ठीक है, फ्री एंड ओपन सोर्स है। फ्रेंड्स इसी टाइप से हम लोग कह सकते हैं कि Python is freely available along with its source code. ठीक है, इसी टाइप से फ्रेंड्स नेक्स्ट है हमारे पास, वो है वैरायटी ऑफ यूजेस एप्लीकेशन। आप अलग-अलग जगह पर अलग-अलग फील्ड्स में जो है वो Python को यूज में लेते हैं। तो फ्रेंड्स कह सकते हैं वैरायटी ऑफ यूजेस और वैरायटी ऑफ एप्लीकेशंस। फ्रेंड्स कह सकते हैं Python has evolved into a powerful, complete and useful language over these years. ठीक है, मैं आपसे एक चीज और बताना चाहता हूं आपको कि जो Python लैंग्वेज है वो आज वर्ल्ड की नंबर 1 बन चुकी है। ठीक है, आप चाहें तो आपकी, अ, बुक में भी, कहीं आपकी बुक में भी लिखा होगा कि वर्ल्ड की सेकंड नंबर की लैंग्वेज है, लेकिन आज के टाइम पे जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो फ्रेंड्स नेट पे आप सर्च कर सकते हैं वर्ल्ड की नंबर 1 जो हमारे पास में प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है वो कौन सी है, Python. सेकंड नंबर पे हमारे पास आता है जावास्क्रिप्ट। ठीक है, तो Python जो है वो बहुत ज़्यादा यूज होती है। तो इसी टाइप से फ्रेंड्स कह सकता हूँ कि, अ, इसमें यही कुछ बातें थी। These days Python is being used in many, ठीक है, अलग-अलग जो भी बहुत सारे हमारे पास में फील्ड्स हैं, हम लोग कह सकते हैं अलग-अलग एप्लीकेशंस जो है वहाँ हम लोग Python को देख रहे हैं। बहुत सारे हमारे पास में अलग-अलग फील्ड्स हैं जिसमें से कुछ एग्जांपल लिख रखे हैं फ्रेंड्स, जैसे कि स्क्रिप्ट में आप इसको यूज ले सकते हैं, गेम डेवलपमेंट में आप गेम डेवलपमेंट में इसको यूज ले सकते हैं, डेटाबेस एप्लीकेशन में आप इसको यूज ले सकते हैं, रैपिड प्रोटोटाइप, प्रोटोटाइप मतलब आप समझते हैं मॉडल्स, मॉडल्स वगैरह बनाना, तो उसके अंदर हम लोग इसको यूज लेते हैं। फ्रेंड्स इसी टाइप से हमारे पास है वेब एप्लीकेशंस के लिए हम लोग Python को यूज लेते हैं, जीयूआई प्रोग्रामिंग के लिए भी हम लोग इसको यूज लेते हैं, और ऐसे ही हम लोग जो सिस्टम एडमिनिस्ट्रेशन के लिए भी जो है वो Python को यूज में लेते हैं। तो ऐसे बहुत सारे हमारे पास में कुछ, अ, हम लोगों ने जो है एडवांटेज देखे हैं। इसके अलावे, अलावा भी फ्रेंड्स आपके पास जो है वो बहुत सारे अलग-अलग टाइप के एडवांटेज आप कहीं से देख सकते हैं। मीन्स आपके बुक में जितने थे ऑलमोस्ट हमने सारा कुछ डिस्कस कर लिया है। हो सकता है इसके अलावा आप कहीं और से कुछ पढ़ रहे हैं तो वहां पर आपको इसके और एडवांटेज मिल सकते हैं। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से जो अभी अभी हमने इसके एडवांटेज देखे हैं, इसमें थोड़े थोड़े से कुछ डिसएडवांटेज भी हैं, वो हमें देखने पड़ेंगे। सम माइनसेस भी हैं हमारे पास। तो फ्रेंड्स माइनसेस क्या है वो हम लोग एक बार डिस्कस कर लेते हैं। एक तो है not the fastest language. Fastest language क्यों नहीं है, एक बार इसके बारे में बात करेंगे। तो फ्रेंड्स ये जो है वो इंटरप्रिटेड लैंग्वेज है। ठीक है, इंटरप्रिटेड लैंग्वेज का मतलब यहाँ क्या हो चुका है कि जब भी आप अपने कोड को एग्जीक्यूट करते हो, हर बार आपका कोड क्या होता है, पहले इसको ट्रांसलेट किया जाता है और उसके बाद आपके कोड को एग्जीक्यूट किया जाता है। ठीक है, अगर ये कंपाइल्ड बेस्ड होता यानी कंपाइलर बेस्ड होता तो फ्रेंड्स उसमें क्या होता है, एक बार आपका कोड कंपाइल हो चुका है उसके बाद बार बार उसको ट्रांसलेट नहीं किया जाता है, सिर्फ मशीन कोड है आपके पास, आप उसको सीधे सीधे एग्जीक्यूट कर सकते हैं। ठीक है, तो इंटरप्रेटर बेस्ड जो प्रोग्राम्स हमारे पास होते हैं उसका एक छोटा सा ड्रॉबैक होता है, वो क्या होता है, थोड़ा स्लो होता है। स्लो क्यों? क्योंकि हर बार वो क्या करता है, अपने कोड को पहले ट्रांसलेट करता है और उसके बाद में एग्जीक्यूट करता है। तो फ्रेंड्स यही कुछ लिखा है, Python is an interpreted language not a fully compiled one.
ठीक है, fully compiled language are fastest than their interpreted, ठीक है, counterparts. So Python offers fastest development time but execution time जो है वो क्या है हमारा, वो थोड़ा सा स्लो है, ठीक है। तो इतना कोई बड़ा माइनस नहीं है, बस ये है कि जब ये एग्जीक्यूट होता है तो हर बार जब भी आप अपने इस Python के कोड को एग्जीक्यूट करते हैं तो वो हर बार क्या करता है, पहले ट्रांसलेट होता है देन उसके बाद एग्जीक्यूट होता है, और एक एक लाइन, ठीक है, क्योंकि इंटरप्रेटर क्या होता है आप जानते हैं, हमने पहले के वीडियोस में डिस्कस कर रखा है कि जो इंटरप्रेटर होता है वो एक एक लाइन को क्या करता है, ट्रांसलेट करता है देन एग्जीक्यूट करता है, जबकि कंपाइलर में क्या होता है, एक साथ पूरा का पूरा कोड ट्रांसलेट हो जाता है, देन उसके बाद में आप उसको सीधे ही एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तो एक ये छोटा सा जो है वो माइनस था। ऐसे फ्रेंड्स और कुछ माइनस हो सकते हैं। तो नेक्स्ट है हमारे पास फ्रेंड्स वो है lesser library than C, Java and Perl. तो यहाँ पर जो है वो लाइब्रेरी जो है, ठीक है, Python की लाइब्रेरी जो सी, सी प्लस प्लस या हम लोग कह सकते हैं जावा या पर्ल जितनी स्ट्रॉन्ग नहीं है, क्योंकि अभी भी इसका जो है Python का वो डेवलपमेंट चल ही रहा है। तो फ्रेंड्स कह सकते हैं Python offers library supports for almost all computing programming but its library is still not competent with languages like C, Java, Perl as they have larger collection available, ठीक है। इसी टाइम से कह सकते हैं कि sometimes in some cases this language offers better and multiple solution than Python, ठीक है। तो Python का जो है अलग-अलग वर्जन्स आ रहे हैं, तो आप लोग देखेंगे आने वाले कुछ टाइम पर जो है ये अपनी लाइब्रेरी को और अच्छे से स्ट्रॉन्ग करता जाएगा। अभी हम लोग कह सकते हैं कि सी या जावा जितनी स्ट्रॉन्ग तो नहीं है। सी और जावा जितनी स्ट्रॉन्ग क्यों नहीं, क्योंकि उसके फीचर्स, उसके फंक्शंस जो है वो थोड़े उनसे कम है, ठीक है। इसी टाइप से फ्रेंड्स कह सकते हैं कि जो हमारे पास नेक्स्ट जो माइनस है वो क्या है, not strong on type binding. Type binding के लिए इतना स्ट्रॉन्ग नहीं है, क्योंकि कुछ लैंग्वेजेस जो होती है वो अपने जो भी उनके सिंटैक्स है उसके लिए बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट होती है, लेकिन Python नहीं है। Python में आप कुछ भी कर दीजिए आपका आउटपुट आ जाएगा, ठीक है। लेकिन जब आप इसको कन्वर्ट कर रहे हैं एक लैंग्वेज को दूसरी लैंग्वेज में अगर आप कन्वर्ट करने जा रहे हैं तो फ्रेंड्स वहां पर जो है छोटा सा एक इशू हो सकता है। तो वही कुछ है बातें हैं कि Python interpreter is not very strong on catching type mismatch issues, ठीक है। तो टाइप मिसमैच इशू जो है यहाँ पर वो उसको इतना कंसिडर नहीं करता। For example if you declare a variable as integer but later store a string value in it, चलेगा, कोई दिक्कत नहीं, आप इंटीजर वेरिएबल बना दीजिए, आप बाद में उसमें स्ट्रिंग डाल दीजिए, स्ट्रिंग बना के आप उसमें फ्लोट डाल दीजिए, चलेगा। Python में कोई इशू नहीं है। लेकिन जब आप इसको कन्वर्ट करने वाले होंगे तो ठीक है, तो ये कुछ है Python वुड नॉट कम, यहाँ पर जो है, ठीक है, Python would not complain to pin point it. तो Python उस चीज को इग्नोर करता है, कोई बात नहीं, अगर आपने इंटीजर बनाया फ्लोट डालना चाहते हो डाल दीजिए, लेकिन दूसरी लैंग्वेज के अंदर यहाँ पर वो इशू क्रिएट हो जाता है, ठीक है। तो एक माइनस और था। इसी टाइप से फ्रेंड्स लास्ट माइनस है हमारे पास, वो है नॉट इजीली कन्वर्टेबल, ठीक है। तो हम लोग वही चीज बात कर रहे थे कि जैसे अगर हम कन्वर्ट करने जा रहे हैं तो यहाँ पर जो डेटा टाइप के बारे में बात करेंगे तो Python जो है वो थोड़ा रिलैक्स देता है आपको, जबकि दूसरी लैंग्वेज जो बड़ी स्ट्रिक्ट है तो फिर जब टाइप कन्वर्ट करने वाले होंगे तो वहां आपको थोड़ा इशू हो सकता है। तो वही है, because of its lack of syntax Python is an easy language to programming, but this advantage has a flip side too.
It becomes a disadvantage when it comes to translating a program into another programming language. जब एक लैंग्वेज को दूसरी लैंग्वेज में ट्रांसलेट करेंगे तो ऑब्वियस है वहां पर कुछ इश्यूज आएंगे, क्योंकि इसके फीचर्स क्या थे, कह रहे हैं आप चाहे जिस तरीके से आप कोडिंग कर सकते हैं, इसमें सिंटैक्स को लेकर के स्ट्रिक्टनेस नहीं है, दूसरी लैंग्वेज में है, जब आप ट्रांसलेट करेंगे तो फिर आपके लिए एक इशू क्रिएट हो जाएगा, ठीक है। This is because most other language have structured defined syntax. Python को किस तरीके से हम लोग स्टार्ट कर सकते हैं, तो before you start working in Python you need to install Python on your computer. तो ऑब्वियस है अगर हम लोग चाहते हैं Python को यूज करना तो हमारे कंप्यूटर में Python सॉफ्टवेयर का इंस्टॉलेशन होना जरूरी है, Python इंस्टॉल्ड होना जरूरी है। There are multiple Python distribution available today. बहुत टाइप के अलग अलग टाइप के सॉफ्टवेयर जो है वो मार्केट में अवेलेबल है, जिसको यूज करते हुए आप Python पे प्रोग्रामिंग कर सकते हैं। इसके बारे में फ्रेंड्स हम लोग बात करेंगे तो कुछ एक जैसे कि कह सकते हैं कि एक तो डिफॉल्ट इंस्टॉलेशन है, ठीक है, डिफॉल्ट इंस्टॉलेशन है, और उसके अलावा आगे कुछ और भी हम लोग अभी डिस्कस करने वाले हैं। तो डिफॉल्ट इंस्टॉलेशन अवेलेबल कहाँ पर है, आप चाहें तो यहाँ से इसको यूज कर सकते हैं, बहुत ईजी है इसको डाउनलोड करना। आपको क्या करना है फ्रेंड्स, www.python.com पे जाना है, ठीक है, www.python.com पे जाएंगे तो फ्रेंड्स वहां पर जो है कुछ इस टाइप से आपको उसका लेआउट डिस्प्ले होगा। यहाँ पर आपको क्या करना होगा, python.org पे जब आप जाएंगे तो फ्रेंड्स वहां पर डाउनलोड्स ऑप्शन आएगा, डाउनलोड्स में आप जाएंगे तो फ्रेंड्स सीधे सीधे आपको क्या करना है, डाउनलोड करना है। अभी रिसेंटली जो हम लोग देख सकते हैं फ्रेंड्स वो चल रहा है 3.9.0, ठीक है। हो सकता है आप इसको जब यूज कर रहे होंगे या आप जब इसको डाउनलोड कर रहे होंगे तो इसका वर्जन थोड़ा चेंज भी हो सकता है। अभी आज के डेट में जो करंट है वो फ्रेंड्स हमारे पास है 3.9.0। आपको कुछ नहीं करना है, इस पे जाकर के सिंपल सा क्लिक करना है, क्योंकि हम लोग विंडोज के लिए तो फ्रेंड्स विंडोज पे क्लिक कर देंगे तो हमारे लिए जो विंडोज से रिलेटेड जो फीचर्स है वो हमारे कंप्यूटर में इंस्टॉल्ड होना शुरू हो जाएंगे। ये कह सकते हैं पहले डाउनलोड हो जाएगा, देन डबल क्लिक करेंगे तो वो इंस्टॉल हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप एक तो यहाँ से इसको यूज कर सकते हैं, मीन्स आप python.org पर जाकर के इसको डाउनलोड कर सकते हैं। ये आपको क्या क्या देता है, तो फ्रेंड्स ये इसको हम लोग कहते हैं बेसिकली सी Python कहते हैं। सी Python जो है वो installation and comes with Python interpreters. क्या मिलेगा आपको, Python का एक तो इंटरप्रेटर मिलता है जो क्या करता है हमारे एक कोड को दूसरे कोड में ट्रांसलेट करता है। साथ में फ्रेंड्स हमें क्या मिलेगा यहाँ पर Python की IDLE, ठीक है। IDLE का मतलब यहाँ पर कह सकते हैं IDE, हम लोग जनरली कुछ लैंग्वेज में IDE कहते हैं, यानी कि हम लोग कह सकते हैं इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट, ठीक है। IDE यहाँ पर जो नाम है IDLE है, क्योंकि DL का मतलब यहाँ पर डेवलपमेंट को यूज किया गया है, इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट, ठीक है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं Python GUI, यानी कि इस GUI बेस पर हम लोग अपने Python को डेवलप करेंगे, अपने कोड को डेवलप करेंगे। एंड और हमें क्या मिलता है फ्रेंड्स यहाँ पर, तो पिप यानी कि पैकेज इंस्टॉलर, तो ये हमें जो है पैकेज इंस्टॉलर भी यहाँ पर साथ में मिलता है। इसी टाइप से फ्रेंड्स डिफॉल्ट इंस्टॉलेशन के अलावा अगर हम बात करें तो हमारे पास एक एनाकोंडा Python भी मिलता है। एनाकोंडा Python डिस्ट्रीब्यूशन है हमारे पास, जो हमें क्या करता है, preloaded with many packages and लाइब्रेरीज के साथ हमें मिलता है। तो आप जो है वो एनाकोंडा जो Python है उसको भी आप चाहें तो नेट से डाउनलोड कर सकते हैं। और उसमें आपको क्या क्या मिलने वाला है, तो इसमें जो है ऑलमोस्ट ये सारी चीज़ें, यानी कि इंटरप्रेटर हो गया, आईडीएलई हो गया, ये सारी चीज़ें आपको मिलती है, यानी कि आईडीज वगैरह तो मिलेगी। इसमें जो है आपको कुछ एक्स्ट्रा जो है लाइक यहाँ पर नमपाई है, साइपाई है, पांडा लाइब्रेरीज है, ऐसे बहुत सारे आपको जो पैकेजेस हैं वो हम लोग यहाँ पर, या लाइब्रेरीज जो है वो हम लोग यहाँ पर साथ में उसमें यूज़ कर सकते हैं। इसी टाइप से फ्रेंड्स अगर हम लोग बात करें तो एनाकोंडा को आप किस तरीके से डाउनलोड करेंगे, तो फ्रेंड्स एनाकोंडा इंस्टॉलर ये देख सकते हैं आप, एनाकोंडा डॉट कॉम पे जाना है आपको। एनाकोंडा डॉट कॉम पे जाने के बाद अगर आपके पास विंडोज़ है तो विंडोज़ जितने बिट का है, लाइक 32 बिट या 64 बिट, तो उसके ऊपर जाके आपको बस क्लिक कर देना है। इसी टाइप से फ्रेंड्स मैक के लिए है आपके पास और लाइनक्स के लिए भी है। आप इनमें से जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम यूज करते हैं आपको सिंपल सा वहां जाके क्लिक करना है। बेसिकली वेबसाइट्स के बारे में बात करें तो कौन सी है, एनाकोंडा डॉट कॉम। इसको हम लोग देखेंगे आगे, ठीक है। मैं आपको बताऊंगा कि इसको किस तरीके से आप यूज में लेते हैं। लाइक हम लोग जो Python डॉट ओ आर जी के थ्रू आपने लिया है या एनाकोंडा को आप ले रहे हैं, इसमें JUPYTER को हम लोग देखेंगे, इसी तरीके से SPYDER को देखेंगे। तो अलग-अलग आईडीज पे हम लोग एक बार देखेंगे और देन उसमें से जो हमें बेस्ट लगेगा उसके साथ हम लोग अपनी प्रोग्रामिंग आगे कंटिन्यू करेंगे। तो फ्रेंड्स इस टाइप से हमने जो डिस्कस किया है वो यहाँ पर था कि Working in Python में एक हम लोगों ने डिस्कस किया था डिफॉल्ट इंस्टॉलेशन, देन उसके बाद हमने किया है एनाकोंडा। इसी टाइप से फ्रेंड्स और भी हमारे पास बहुत सारे नाम हैं, जैसे SPYDER IDLE है, पाईचार्म आईडी है और ऐसे कुछ और आईडीज भी हो सकती है जिसको हम लोग यूज़ कर सकते हैं, लाइक सबलाइम वगैरह को भी यूज़ करते हुए आप लोग कोडिंग कर सकते हैं, ठीक है। तो इस टाइप से फ्रेंड्स हम लोग जो डिस्कस कर रहे हैं वो अभी कर रहे हैं कि कौन-कौन सी आईडी आप यूज़ में ले सकते हैं। इसी टाइप से फ्रेंड्स जो इमेजेस के बाद अगर हम लोग देखें तो Python में जब आप अपनी कोडिंग करते हैं, ठीक है, तो Python में जब आप अपनी प्रोग्रामिंग करते हैं तो उसके लिए डिफरेंट वेज है, दो तरीके हैं आपके पास कोडिंग करने के लिए। एक फ्रेंड्स हमारे पास होता है जिसको कहते हैं यहाँ पर इंटरेक्टिव मोड, जिसको हम लोग जो है वो इंटरमीडिएट मोड भी कहते हैं, और दूसरा फ्रेंड्स हमारे पास होता है स्क्रिप्ट मोड, ठीक है। कह सकते हैं फ्रेंड्स एक हमारे पास शेल होती है, यानी कि जहां पर अपना कोड लिखते हैं, आप एक लाइन का कोड लिखें, एंटर करें, उसको एग्जीक्यूट कर सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं अपने कोड को सेव करके रखना, देखिए एक सिंपल सा है, आप क्या कर सकते हैं, आपने कुछ वेरिएबल्स में वैल्यू डाली, प्रिंट किया, काम खत्म हो गया। अगर आप चाहते हैं 10-20 दिन बाद उस कोड को फिर एग्जीक्यूट करना तो पॉसिबल नहीं, क्योंकि आपने उस दिन जब टाइप किया था वो काम खत्म हो गया, ठीक है। जो स्टेटमेंट लिखे, जो स्टेटमेंट आप एग्जीक्यूट करना चाहते थे वो स्टेटमेंट आपके एग्जीक्यूट हो चुके हैं। लेकिन अगर आप चाहते हो अपनी फाइल को सेव करके रखना, अपने कोड को किसी फाइल में स्टोर करके रखना, आप उसको फाइल कह सकते हैं, मॉड्यूल कह सकते हैं, स्क्रिप्ट जो भी आप कहना चाहें, तो उसमें आप अपनी फाइल को स्टोर करके रखना चाहते हैं, तो उसके लिए फ्रेंड्स हम लोग कहेंगे स्क्रिप्ट मोड है, ठीक है। स्क्रिप्ट कह सकते हैं, प्रोग्राम कह सकते हैं, फाइल कह सकते हैं, मॉड्यूल कह सकते हैं, आप जो चाहें कह सकते हैं। तो दो तरीके हैं, एक क्या है हमारे पास में शेल है, या हम लोग कह सकते हैं यहाँ पर जो है वो इंटरेक्टिव मोड है, जिसके अंदर हम लोग सिंपल सा टाइप करेंगे, हमारा कोड एग्जीक्यूट हो जाएगा। जबकि अगर आप चाहते हैं अपनी फाइल को स्टोर करके रखना चाहते हैं तो उसके लिए आपको क्या यूज करना पड़ेगा, स्क्रिप्ट मोड।
6.4.2 यानी कि working in Jupyter notebook and Spyder IDE. तो फ्रेंड्स आज हम लोग डिस्कस करते हैं पहले जुपिटर नोटबुक के बारे में। जुपिटर नोटबुक क्या है, आप इसको सेपरेटली डाउनलोड भी कर सकते हैं। ये आपके पास में जो है वेब बेस्ड, वेब बेस्ड कह सकते हैं कि आपके पास एक सॉफ्टवेयर है जिसको यूज करते हुए हम लोग अपने Python की प्रोग्रामिंग कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स जनरली जो हम लोग Python को यूज में लेते हैं तो उसके लिए आप जो है वो यूज कर सकते हैं आईडीएलई को, जो अभी हम पिछले वीडियोस में देख चुके हैं। इसी टाइप से फ्रेंड्स आप लोग जो है वो एनाकोंडा को यूज में ले सकते हैं। तो Anaconda distribution provides the following tool that you can use to work in Python. कौन कौन से दे रहा है, एक तो दे रहा है जुपिटर नोटबुक और दूसरा दे रहा है स्पाइडर। Python के लिए आप इन दोनों में से किसी को भी यूज में ले सकते हैं। आप चाहें तो जुपिटर नोटबुक को सेपरेटली डाउनलोड भी कर सकते हैं नेट के थ्रू। मैंने यहाँ पर जो है वो एनाकोंडा के थ्रू कर रखा है क्योंकि आपकी बुक के अंदर भी एनाकोंडा के थ्रू ही उसको बताया गया है। तो फ्रेंड्स आप चाहें तो सेपरेट डाउनलोड कर सकते हैं या एनाकोंडा के थ्रू। तो फ्रेंड्स मैं आपको जो है पहले एनाकोंडा के थ्रू जुपिटर नोटबुक को स्टार्ट करके दिखा देता हूँ। इसके बारे में बात कर लेते हैं फ्रेंड्स, तो it is a web based interactive computing environment. ठीक है, वेब बेस्ड है यानी कि ब्राउजर पे ही आपका कोड एग्जीक्यूट करता है। इसी टाइप से फ्रेंड्स नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे स्पाइडर को। तो it is a powerful Python IDE with many useful editing, interactive testing and debugging features. तो बहुत सारे फीचर्स हैं स्पाइडर के भी हैं। अभी फिलहाल फ्रेंड्स हम लोग देखने वाले हैं जुपिटर नोटबुक के बारे में। तो फ्रेंड्स जुपिटर नोटबुक को स्टार्ट करने के लिए हमें यहाँ पर जो है एनाकोंडा को ही डाउनलोड करना पड़ता है। एनाकोंडा के लिए आप चाहें तो W W W dot anaconda dot com पे जा सकते हैं और वहाँ से फ्रेंड्स पहले आप एनाकोंडा को डाउनलोड करेंगे, उसको इंस्टॉल करेंगे, तो उसके बाद में जो है वो हमारे पास हम लोग जो है वो जुपिटर को यूज़ कर पाएंगे। आप लोग सेपरेटली भी कर सकते हैं, मैंने अभी अभी आपसे कहा भी है, आप सेपरेटली जो है वो जुपिटर को डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स हमारे पास क्या है कि लॉन्च एनाकोंडा नेविगेटर। आपको क्या करना है, सबसे पहले एनाकोंडा को स्टार्ट करना है। तो मैं भी यहाँ पर एनाकोंडा को स्टार्ट कर लेता हूँ। उसके लिए फ्रेंड्स मेरे को यहाँ पे क्या करना होगा, लिखना होगा एनाकोंडा नेविगेटर। देखिए एनाकोंडा नेविगेटर स्टार्ट हो जाएगा। थोड़ा सा ये टाइम लेगा क्योंकि थोड़ा बड़ा सॉफ्टवेयर है। इस तरीके से फ्रेंड्स ये एनाकोंडा स्टार्ट होगा और फिर उसके बाद में यहाँ पर जो है उसके अंदर हमें कौन से सॉफ्टवेयर की रिक्वायरमेंट है वो हमें यहाँ पर बताना होता है। तो मैं यहाँ आपको बता देता हूँ क्योंकि अभी ये स्टार्ट हो रहा है, फिर हम लोग अभी इसको डिस्कस करने वाले हैं। एनाकोंडा में हम लोग स्टार्ट करेंगे जुपिटर को, तो स्टार्ट हो रहा है। तो फ्रेंड्स एनाकोंडा नेविगेटर स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पर मुझे जुपिटर पे जाना है और जुपिटर के जस्ट नीचे आप देख सकते हैं लॉन्च। इस लॉन्च पे जाके क्लिक करना है जिससे कि यहाँ पर एनाकोंडा जो है वो जुपिटर को स्टार्ट कर देगा। तो देखिए यहाँ पे कुछ प्रोसेस हो रहा है। प्रोसेस हो जाने के बाद में देखिए यहाँ लिखा रहा है लॉन्चिंग नोटबुक। तो मेरे सामने जो एक नोटबुक जो है वो लॉन्च होगी और ये ब्राउजर बेस्ड होता है, वेब बेस्ड है। तो हम लोग यहाँ भी उसको देखने वाले हैं। तो आप लोग यहाँ देख सकते हैं friends Anaconda can be downloaded, यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। आपको एनाकोंडा को लॉन्च करना है।
तो यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पर जो होम पेज दिख रहा है आपको, यानी कि ये वेब बेस्ड है। आप देख सकते हैं यहाँ पर ब्राउजर स्टार्ट हो चुका है। ब्राउजर के अंदर लोकल होस्ट के अंदर यहाँ पर स्टार्ट हुआ है जुपिटर। फ्रेंड्स यहाँ पर जुपिटर में कोडिंग करने के लिए मुझे यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा, वो है न्यू। इस न्यू पे मुझे जाना होगा और यहाँ फ्रेंड्स सेलेक्ट करूंगा मैं Python 3 को। जैसे फ्रेंड्स मैं Python 3 पे जाके क्लिक करूंगा, आप देखेंगे यहाँ आपके सामने जो है वो एक आईडी जो है ओपन हो जाएगी, जहां आपके सामने एक नोटबुक ओपन होगी जिसका नाम है अनटाइटल्ड 1। ठीक है, अभी इस फाइल का कोई नाम नहीं है। फ्रेंड्स यहाँ पर देख सकते हैं ग्रीन कलर दिखा रहा है। ग्रीन कलर का मतलब ये अभी एक्टिव है। अगर आप चाहें तो बाहर क्लिक कर देंगे, इसका कलर जो है ब्लू हो चुका है। ठीक है, अभी ये डीएक्टिव है। आप इसको एक्टिव करने के लिए यानी कि इसको एडिट करने के लिए आपको इसके अंदर जाके क्लिक करना पड़ेगा और इसके अंदर आप जो भी अपना कोड लिखना चाहते हैं, लाइक मैं यहाँ पे लिख देता हूँ प्रिंट, सपोज मैं जाके लिख दूंगा इसके अंदर डब्ल्यू एस क्यूब टेक। ठीक है फ्रेंड्स, इस टाइप से आप जो है यहाँ पर कोई भी स्टेटमेंट एग्जीक्यूट करवा सकते हैं। मैं यहाँ पे सिंपल सा डब्ल्यू एस क्यूब टेक कर दूंगा और उसके बाद में फ्रेंड्स यहाँ पर देख सकते हैं आप रन दिखाई देगा। जैसे इस रन पे क्लिक करेंगे, देखिए इसका आउटपुट आ चुका है डब्ल्यू एस क्यूब टेक। आप फ्रेंड्स बार क्लिक करेंगे, इसका कलर चेंज हो चुका है। एडिट करना है इसके ऊपर जा सकते हैं, वापस आप यहाँ आ सकते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट इस टाइप से मैं और क्या कर देता हूँ, सपोज x इक्वल्स टू 10, ठीक है, y इक्वल्स टू 20, z इक्वल्स टू क्या करना होगा फ्रेंड्स, x प्लस वाई, ठीक है, और उसके बाद मुझे प्रिंट करना है, किसको प्रिंट करना है फ्रेंड्स, तो मैं प्रिंट कर दूंगा z की वैल्यू को। देखिए आपने एक और यहाँ पर जो है कोड लिख दिया है। मुझे फिर से इसको क्या करना होगा, रन करना होगा। जैसे ही रन करूंगा इसका आउटपुट 30 आ चुका है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो है हमने अभी तक इस फाइल को सेव नहीं किया, अनसेव्ड चेंजेस है। ठीक है, यहाँ पर जो है अभी हमारा अनटाइटल चल रहा है और यहाँ पर हमने इसके अंदर जो है कोड लिख दिया है। तो फ्रेंड्स इस टाइप से जो है वो अभी हम लोग यहाँ पर कोडिंग करें किसमें, जुपिटर में। तो वापस चलते हैं हम लोग यहीं पर जाकर के देखेंगे कि फ्रॉम नेविगेटर विंडोज क्या किया हमने, जुपिटर नोटबुक को स्टार्ट किया है। ठीक है, जुपिटर नोटबुक जो है वो वेब के अंदर ओपन होगी, वेब बेस्ड है इसलिए। फिर उसके बाद हमने क्या किया था फ्रेंड्स, नोटबुक डैशबोर्ड में गए और वहां पर जो है न्यू बटन के पास में, ठीक है, नेक्स्ट टू न्यू बटन हमने हमने वहां पर जो है क्लिक किया है Python 3 के ऊपर। ठीक है, और इस तरीके से जो है हमने Python ओपन कर दिया है। In a new tab it will open a new notebook. नई नोटबुक हमारे सामने ओपन हो गई थी जहां हम लोगों ने अपने कोड को लिखा, यानी कोड को राइट किया और साथ में हमने वहां पर उस कोड को रन कर लिया। To run a Python code in interactive mode, ठीक है, type code in code cell and click run. ठीक है, to run a Python code हमें उसके लिए क्या करना होगा फ्रेंड्स, हम लोग यहाँ पर जाकर उसको कर देंगे रन बटन पे क्लिक कर देंगे। तो अभी अभी जस्ट हमने ये डिस्कस किया है फ्रेंड्स। इसी टाइप से हमारे पास नेक्स्ट है वो है स्क्रिप्ट मोड। स्क्रिप्ट मोड के लिए क्या करना है, टू रन अ स्क्रिप्ट, ठीक है, यहाँ पर कुछ ऑप्शन है, हमें क्या करना होगा Python स्क्रिप्ट के लिए, write the code of Python script और उसके बाद में group of Python command in code जो भी है। तो इस टाइप से फ्रेंड्स हमने जो है वो जुपिटर के अंदर अपने कोड को लिख दिया है, हमने देखा है कोड को टाइप किया है, कोड को हमने बार बार जो है वो रन करके देख लिया। फ्रेंड्स अगर आप चाहते हैं अपने इस कोड को सेव करके रखना तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, इस अनटाइटल्ड वन पे जाएं, जाके क्लिक कर देंगे और उसके बाद आप इसका जो भी नाम लिखना चाहें डेमो डॉट, जैसे मैं लिख देता हूँ demo dot P Y. Friends आपका जो कोड है वो यहाँ पर सेव हो जाएगा। आप देख सकते हैं डेमो डॉट पी वाई नाम की फाइल में आपका कोड यहाँ पर सेव हो चुका है।
तो SPYDER IDE जो है आप जानते हैं, हमने पिछले वीडियोस में डिस्कस किया था कि ये भी आपको जो है वो एनाकोंडा सॉफ्टवेयर के साथ में मिल जाती है, एनाकोंडा का ही एक टूल है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मेरे पास जो है वो एनाकोंडा नेविगेटर है। इस एनाकोंडा नेविगेटर पर अगर हम लोग थोड़ा सा नीचे जाके देखेंगे तो फ्रेंड्स अभी तक हम लोग जो अभी तक हम लोगों ने जो डिस्कस किया था वो था जुपिटर। फ्रेंड्स आज हम लोग जो डिस्कस कर रहे हैं वो है स्पाइडर। तो मुझे यहाँ पे क्या करना है, स्पाइडर के ऊपर लॉन्च के ऊपर जाकर क्लिक करना है। हम लोग देखेंगे यहाँ पर जो है स्पाइडर लॉन्च होना शुरू हो चुका है और यहाँ पर जो है उसमें आ, कह सकते हैं कि स्पाइडर जो है वो स्टार्ट होगा। तो ये देख सकते हैं आप स्पाइडर जो है वो स्टार्ट हो रहा है, इंस्टॉल हो रहा है यहाँ पर। तो फ्रेंड्स आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ पर जो स्पाइडर है वो स्टार्ट हो चुका है। स्पाइडर के लिए आप देख सकते हैं स्पाइडर Python 3.8 ऊपर आपको यहाँ पर डिस्प्ले हो रहा है, जो कि ये Python की लैंग्वेज को सपोर्ट कर रहा है। अभी तक यहाँ पर जो है 3.8 का अपडेट हमारे पास स्पाइडर के पास है। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पर जो है वो दो तरीके से, यानी कि एक तो इंटरमीडिएट को यूज़ करते हुए यहाँ पर कोडिंग कर सकता हूँ और दूसरा यहाँ पर स्क्रिप्ट यानी कि मॉड्यूल को या फाइल को जो है वो सेव कर सकता हूँ। एक काम करता हूँ फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर जाकर के क्या कर देता हूँ, मैं जाके लिखता हूँ प्रिंट और इसके अंदर जाके लिख देता हूँ जैसे कि डब्ल्यू एस क्यूब टेक। इस टाइप से फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर जो एक स्ट्रिंग लिख दी है प्रिंट फंक्शन के साथ। बस मुझे क्या करना है, आप चाहें जितने भी कोड यहाँ पे लिख सकते हैं फ्रेंड्स, बस मुझे उसके बाद यहाँ पे क्या करना है, इस रन पे जाकर के क्लिक करना है या शॉर्टकट भी है F5। जैसे फ्रेंड्स मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा इसका जो है आउटपुट दिखाएगा ये, ठीक है। तो अभी क्योंकि आउटपुट विंडो यहाँ पर स्टार्ट नहीं है, जैसे मैं क्लिक कर देता हूँ, देखिए वो मैसेज भी कर रहा है कि अभी हमारे पास आउटपुट विंडो नहीं है। तो मैं क्या करूँगा, कंसोल में जाके न्यू यहाँ पर जो है वो कंसोल को स्टार्ट कर दूंगा, आउटपुट विंडो आ जाएगी। अगेन मुझे यहाँ पे फ्रेंड्स क्या करना पड़ेगा, अपने कोड को जाकर के एक बार रन करना पड़ेगा। तो जैसे फ्रेंड्स मैं यहाँ पे जाके इसको रन करूंगा, आप देखेंगे यहाँ पर इसका जो आउटपुट है वो डब्ल्यू एस क्यूब टेक आपको दिखा रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग फ्रेंड्स यहाँ देख सकते हैं, अभी हमने डिस्कस किया यहाँ पर वो है इंटरेक्टिव मोड है। इसी टाइप से फ्रेंड्स अगर आप चाहते हैं इसको स्क्रिप्ट मोड में सेव करना, यानी अपनी फाइल को सेव करके रखना, तो फ्रेंड्स उसके लिए क्या है, बस हमें यहाँ पर फाइल में जाना है, सेव बटन पे क्लिक करना है। आप अपनी फाइल को कहीं पर भी सेव कर सकते हैं। लाइक मैंने यहाँ पर जो है डेस्कटॉप पे कहीं सेव करना चाहता हूँ या किसी और फोल्डर में सेव करना चाहता हूँ, तो आप कहीं पर भी इसको सेव कर सकते हैं। फ्रेंड्स उसके लिए आपको अपने फाइल का नाम लिखना है, जैसे मैं लिख सकता हूँ S P dot P Y. बस आपको यहाँ ये याद रखना है आपकी फाइल का एक्सटेंशन क्या होगा, डॉट पी वाई। तो जैसे ही फ्रेंड्स आप अपनी फाइल को सेव करेंगे, आप देखेंगे यहाँ पर एस पी नाम आ जाएगा, S P dot P Y, ठीक है। तो इस तरीके से फ्रेंड्स हम लोग जो है आज स्पाइडर को यूज करते हुए हमने दोनों मोड देखे, जैसे कि हमारे पास एक तो इंटरेक्टिव मोड भी था और दूसरा हमारे पास स्क्रिप्ट मोड भी था। दोनों ही मोड में हम लोग जो है अपने कोड को यहाँ पर यूज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अभी तक हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, जैसे कि हम लोगों ने देखा था यहाँ पर Python की आईडीएलई को यूज किया था, सी Python को। इसी टाइप से फ्रेंड्स हम लोग अभी जुपिटर को भी देख चुके हैं, आज हम लोगों ने स्पाइडर को भी डिस्कस कर लिया है। इस तरीके से फ्रेंड्स और भी दूसरे आपके पास बहुत सारे सॉफ्टवेयर होते हैं जिसको यूज करते हुए हम लोग यहाँ पर कोडिंग कर सकते हैं। जैसे हो सकता है लाइनक्स में आप चाहें तो वहाँ कमांड में यूज कर सकते हैं, जैसे सबलाइम को यूज करते हुए भी आप अपनी कोडिंग कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स हम लोग जो है वो इतने ही यहाँ पर जो है वो टूल्स को डिस्कस करने वाले हैं। इसके अलावा भी अगर आप चाहें तो आप कोई दूसरे टूल्स को और यूज कर सकते हैं Python के लिए। हम लोगों ने यहाँ पर जो तीन चार ये जो टूल्स हैं उनको यूज किया है।
तो इस तरीके से फ्रेंड्स हम लोग जो है अलग अलग आईडीज को यूज़ करते हुए अपने Python के कोड को लिख सकते हैं। फ्रेंड्स आप चाहें जो कोड यूज़ कर सकते हैं, बस आपके पास क्योंकि कोड तो वो सेम ही रहेगा, आप चाहें जो यहाँ पर जो है वो आईडी को यूज़ करते हुए अपनी कोडिंग कर सकते हैं। आप चाहें तो भले आप JUPYTER को यूज़ करें, आप चाहें तो SPYDER को यूज़ करें, आप चाहें तो सी Python को यूज़ करें, किसी को भी करें, कुल मिलाकर हमारा बस काम इतना ही है कि हमें अपने कोड को एग्जीक्यूट करना है। तो फ्रेंड्स आज हम लोग इतना ही कुछ डिस्कस करेंगे। इसी तरीके से फ्रेंड्स अगले वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ मैं आपसे मिलता हूँ। तब तक के लिए धन्यवाद।